दोस्तों, इस घोर कलयुग में आपने तो बहुत सारे झोलाछाप इंजीनियरों को देखा होगा जो पैसे तो बहुत लेते हैं लेकिन काम के नाम पर टट्टी करते हैं। उन्हीं भ्रष्टाचार इंजीनियरों को सिखाने के लिए आज मैं इस मूवी को लेकर आया हूँ। दरअसल इस मूवी की कहानी रोम के एक होनहार इंजीनियर के बारे में है जो आर्थिक संकट से जूझ रहा था क्योंकि उसका काम अच्छा नहीं चल रहा था, पर फिर भी वो अपने काम में हेराफेरी करके हराम का पैसा कमाना नहीं चाहता था। कहानी की शुरुआत 128 एडी में रोम के एक साम्राज्य को दिखाते हुए शुरू होता है, जहाँ पर हम एक ईमानदार इंजीनियर भांगरू को देखते हैं जो बहुत परेशान था क्योंकि आजकल उसे कोई बड़ा कॉन्ट्रैक्ट नहीं मिल रहा था और आसपास के भ्रष्टाचार इंजीनियर सारे कॉन्ट्रैक्ट ले रहे थे। वो कई दिनों से नहाया नहीं था, इसलिए उसका दोस्त उसे एक पब्लिक बाथ में लेकर जाता है जहां पर बहुत सारे लोग नंगे होकर अपने बदन को धो रहे थे। वहां पर सभी लोग बहुत मस्ती कर रहे थे सिवाय भांगरू के। इसी बीच जब वो पानी में डुबकी लगाता है तभी वो पानी के अंदर एक बड़े से छेद को देखकर उसके पास जाता है और तभी वो छेद उसे अंदर की तरफ खींचने लगता है। यहाँ पर वो ऊपर आने की बहुत कोशिश करता है और जब वो ऊपर आता है तभी वो अपने आप को एंशिएंट रोम में नहीं बल्कि 21वीं शताब्दी के एक जापानीज बाथ में पाता है, जहां पर बहुत सारे बूढ़े लोग नहा रहे थे। वांगरू को देखकर उनका मुंह खुला का खुला रह जाता है और इधर वांगरू भी इतनी चमकीली संडास को देखकर हैरान हो चुका था। उसने अपनी जिंदगी में पहली बार स्टेनलेस स्टील की नल और प्लास्टिक की बाल्टी देखा और भी बहुत कुछ जैसे कि fan, AC, cooler, massage machine वगैरह वगैरह। ये सब कुछ उसे बहुत अजीब लग रहा था और उसने आज से पहले इतनी अजीबोगरीब चीजें और ऐसे चपटे मुंह वाले इंसान कभी नहीं देखा था। इसी दौरान वो नंगे पुंगे हालत में ही लेडीज बाथ में आ पहुंचता है, जहां पर सभी औरतें उसे नंगा देखकर कराहने लगती है। वहीं पर ही हम नूडल्स नाम की एक सस्ते आर्टिस्ट को देखते हैं जो घोड़े बेचकर सो रही थी। इधर एक बुढ़िया अपने एक्सपायर हुए इज्जत को बचाने के लिए वांगरू की तरफ एक लोहे का ढांचा फेंकता है जो उसके सर पर लगने की वजह से वो वहीं पर ही लुढ़क जाता है। तब तक नूडल्स जागकर उसे गिरा हुआ देखकर उसकी मदद करने के बजाय उसका स्केच बनाने लगती है। इधर किसी की जान जा रही थी और उसे तो अपने स्केच की पड़ी थी। खैर आगे कुछ लोग उसे उठाते हैं और उसे अमूल की लस्सी पिलाते हैं। अब अमूल की लस्सी को पीते ही वो मंत्रमुग्ध हो जाता है क्योंकि उसने आज से पहले इतना मीठा दूध कभी नहीं पिया था। वो सोचता है ये किस भैंस का दूध है, जिसमें एक जापानीज बुढ़ा उसे अपनी बत्तीसी दिखाकर कहता है देखा केसर का दम। खैर आगे वांगरू एंशिएंट रोम में होश में आता है जहाँ पर सभी लोग उससे कहते हैं कि वो पानी में डूब गया था। वो सोचता है कि उसके साथ अब तक जो कुछ भी हुआ ये सब कुछ बस उसका एक सपना था, लेकिन तभी वो अपने पास में उस अमूल लस्सी की बोतल को देखता है और समझ जाता है कि ये कोई सपना नहीं था। आगे वो 21वीं सदी के हाईटेक चीजों को एंशिएंट रोम में बनाता है और एक ऐसा पब्लिक बाथ तैयार करता है जिससे वो रातों रात मशहूर हो जाता है। अमूल से लेकर पतंजलि तक सब कंपनी के लस्सी से लेकर बेहतरीन बेहतरीन पेंटिंग्स को भी उसने उस पब्लिक बाथ में लगाया था। इसी बीच एक दिन एक बुढ़ा जिसकी एक टांग कब्र में थी वो वांगरू को अपने पास बुलाकर कहता है कि मरने से पहले वो अपने लिए एक बेहतरीन चमकीली संडास बनाना चाहता है जिसका कॉन्ट्रैक्ट वो भांगरू को देता है। आगे वांगरू पानी के अंदर इसी सोच में डूबा हुआ था कि वो कैसे उस बुढ़े के लिए एक चमकीली संडास बनाएगा। तभी अचानक पानी के अंदर एक बवंडर आता है और वो फिर से 21वीं शताब्दी के एक संडास में आ पहुंचता है। अरे इसको 21वीं शताब्दी में टपकने के लिए और कोई जगह नहीं मिलती क्या, संडास में ही हर बार आ पहुंचता है। खैर उस संडास में वो बाथटब से लेकर शावर तक सब कुछ देखता है जो कि उसके लिए बिल्कुल नया था।
उसी घर में हम नूडल्स को देखते हैं, जिससे हमें पता चलता है कि वो घर नूडल्स का है। खैर, संडास में नूडल्स का बुज़ुर्ग बाप आकर वांगरू के सामने बैठ जाता है और उसे अपने पीठ को साबुन देकर रगड़ने के लिए कहता है। आगे वांगरू जब बैठकर इन सब के बारे में सोच रहा था, तभी वहाँ पर नूडल्स आकर उसे देख लेती है और फिर से उसका स्केच बनाने के लिए अपना स्केच बुक और पेन लेकर आती है, लेकिन तब तक भांगरू वहाँ से जा चुका था। वांगरू इस नायाब तकनीक को इस्तेमाल करके एंसेंट रूम में उस बुढ़े के लिए एक बहुत ही लग्जरी संडास बनाता है, जिसमें गर्म पानी से लेकर शावर तक सब कुछ की सुख सुविधा थी। इन सब कामों को करके वो बिहार के ठेकेदारों की तरह बहुत पैसा छाप रहा था और अपनी बीवी को हर वो चीज़ लाकर दे रहा था जिसकी उसको ज़रूरत थी, पर उसकी बीवी को एक बच्चा चाहिए थी। वांगरू अपने काम पर इतना व्यस्त रहता था कि उसके अंदर बच्चे पैदा करने के लिए जान ही नहीं बची हुई थी, इसीलिए उसकी बीवी उससे नाखुश होकर उसे गालियाँ देकर वहाँ से चली जाती है। इसी बीच एक रात महाराज उसे अपने महल में बुलाते हैं और उसे उनके लिए एक ऐसा संडास बनाने के लिए कहते हैं जैसा आज तक किसी ने सोचा तक नहीं हो, और इसके लिए महाराज उसे मुँह मांगी कीमत देने के लिए तैयार थे। वांगरू भी मुँह उठाकर महाराज को हाँ कह देता है, लेकिन उसके पास अब संडास बनाने के लिए कोई भी नया आइडिया नहीं था। यही चीज़ को सोच सोच कर जब वो अपने घर लौट रहा था, तभी अचानक वो एक गंदे नाली के पानी में गिर जाता है। दूसरी तरफ़ इक्कीसवें सदी में नूडल्स को एक जैगवार कंपनी के बाथरूम एसेसरीज के दुकान पर नौकरी लगी थी, लेकिन वो इतनी कामचोर थी कि एक दिन वो नल के पानी को ऑन करके ही सो जाती है, जिस वजह से उसका बॉस आकर उसे बहुत डांटते हैं। इसी बीच उस टब के पानी से वांगरू निकलता है और उस टब के पानी में ऑटोमेटिक बुलबुला निकलते हुए देखता है। इधर नूडल्स और उस दुकान का मालिक भी एक सड़क छाप आदमी को उनके महँगे टब में मज़े लेते हुए देखते हैं, जिससे उन दोनों की फटकर हाथ में आ जाता है और वो दुकान का मालिक पुलिस को बुलाने के लिए जाता है। इसी बीच वांगरू नूडल्स के साथ बात करता है, लेकिन नूडल्स को उसकी बात घंटा भी समझ में नहीं आती, इसीलिए वांगरू उसे एक पांच रुपए वाला चिल्लर देकर उसे पूरा का पूरा दुकान घुमाने के लिए इशारा करता है। नूडल्स भी उसे दुकान के सबसे महँगे महँगे कुमोड और बाथरूम एसेसरीज को दिखाती है, जिसको भांगरू मुँह डालकर झाँक झाँक कर देखता है। वो वहाँ पर टॉयलेट पेपर्स को भी देखता है, जिसमें अजीबो गरीब चीजें लिखा हुआ था, इसीलिए वो सोचता है कि शायद इन चपटे लोगों ने इसमें अपने सफलता का इतिहास लिख कर रखा है। वहाँ पर वो एक एलजी का टीवी भी देखता है, लेकिन उसे कुछ भी समझ में नहीं आता कि ये चीज है तो है क्या। आगे वो फाइनली वेस्टर्न बाथरूम में पहुँचता है, जहाँ पर टट्टी करके उसे आज तक का सबसे ज्यादा आनंद महसूस होता है। उसे सबसे ज्यादा अच्छा उस कुमोड में लगा हुआ ऑटोमेटिक पिछवाड़ा धोने की मशीन से लगता है और उसे ऐसा लगता है जैसे कि वो कोई धरती पर नहीं बल्कि स्वर्ग में टट्टी कर रहा है। वांगरो इस तकनीक को एंसेंट रोम में महाराज के महल में अप्लाई करता है और इन सारे तकनीकों को जोड़ तोड़कर वो महाराज के लिए एक आलीशान संडास बनाता है, जिसमें गुलाम नीचे से पाइप में फूंक मारकर बुलबुला बना रहे थे। अब इस तकनीक से महाराज उसके ऊपर काफी प्रभावित होते हैं और उसे अपने गले में लपेटने के लिए एक सोने का मेडल देते हैं। दोस्तों, इस मेडल की आकृति को देखकर मैं तो मंत्रमुग्ध हो गया। खैर, वो उस मेडल को लेकर जब अपने घर पहुंचता है तभी वो अपनी बीवी को अपने दोस्त के साथ देख लेता है, जो कि उसे धोखा दे रही थी। इधर इक्कीसवीं शताब्दी में नूडल्स उसी पांच रुपए वाले सिक्के को चेक करती है जो कि वांगरू ने उसे दिया था। तब उसे पता चलता है कि वो सिक्का आज से दो साल पुरानी एंशिएंट रोम की है। इसीलिए वो रोम के बारे में बहुत सारी किताबें पढ़ती है, क्योंकि उसे शक था कि भांगरू ज़रूर कोई झोल झमेला करके यहाँ पर आ रहा है। दूसरी तरफ़ भांगरू देवदास होकर बैठा हुआ था, क्योंकि उसकी बीवी उसके दोस्त के साथ भाग गई थी। इसी बीच महाराज उसे फिर से अपने महल में बुलाते हैं। दरअसल महाराज का बेटा कुछ महीने पहले ही चल बसे थे और अब महाराज को शक है कि उनका बेटा एक मगरमच्छ के रूप में फिर से पुनर्जन्म लिया है। इसीलिए महाराज वांगरू को महल के पास में एक ऐसी जगह बनाने के लिए कहते हैं जहाँ पर वो मगरमच्छ आराम से जी सके। उसी रात वांगरू जब एक तालाब में नहा रहा था, तब वो फिर से इक्कीसवीं शताब्दी के एक जू में आ पहुँचता है। वो जिस पिंजरे में फंसा हुआ था, वो पिंजरा एक मगरमच्छ का था। उसी जू में हम नूडल्स को देखते हैं, जो कि एक चपटे मुँह वाले आदमी के साथ डेट पर आई थी। वो आदमी उसे पसंद नहीं आती, तब वो उसके मुँह पर ही कह देती है कि वो उसके साथ शादी नहीं कर सकती। इसी बीच वो देखती है कि जू के अंदर एक पिंजरे में भांगरू एक मगरमच्छ के साथ कबड्डी खेल रहा था, इसीलिए वो वांगरू के पास जाकर उसे वहाँ से निकालती है। वांगरू वहाँ पर बहुत सारे मगरमच्छ और उनकी हरकतों को नोटिस करता है, जिसके बाद वो और भी जानकारी इकट्ठा करने के लिए नूडल्स को अपनी गोदी में उठाकर लेकर जाता है। इसी बीच वो एक केले के बगीचे में पहुँचता है, लेकिन उसे केला खाना नहीं आता था और वो जानता ही नहीं था कि केला ये क्या वस्तु है। इधर नूडल्स उसे केला छीलकर खिलाती है और केले को खाते ही वो फिर से मंत्रमुग्ध हो जाता है। आगे नूडल्स उसे तीर चलाने के लिए लेकर जाती है ताकि उसे पता चल सके कि ये एंसेंट रोम से है या नहीं। इसी बीच वहाँ पर एक लालघाट का बंदर उसका केला लेकर भागता है। वांगरो भी तीर कमान लेकर उसका पीछा करता है और आगे जाकर वो फिर से एक झरने के पानी से होकर एंसेंट रोम में आ पहुँचता है। वो जू में देखे कई तकनीकों को इस्तेमाल करके यहाँ पर भी महाराज के मगरमच्छ बेटे को आलीशान ज़िंदगी देने के लिए एक पुल बनाता है और महाराज को केले नाम के उस स्वादिष्ट फल के बारे में बताता है। तभी महाराज के पास सेनापति आकर कहता है, महाराज जल्दी चलिए, हमारे देश के गद्दार लोगों ने हमारे ऊपर हमला कर दिया है। हम देखते हैं कि उस देश में हड़कंप मच चुका था और आम जनता देश के सेनाओं के ऊपर हमला कर रहे थे। महाराज की उम्र काफ़ी ज़्यादा हो गई थी और वो बस चार पाँच साल के ही मेहमान थे, इसीलिए वो अपनी राजगद्दी यानी अपनी कुर्सी को अपने भतीजे सीनियर्स को देने जा रहे थे। सीनियर्स एक जुल्मी किस्म का इंसान था और वो गरीबों को लूटना चाहता था, लेकिन राजगद्दी में बैठने से पहले वो लोगों के लिए एक बहुत बड़ा पब्लिक लैटरिन बनाना चाहता था। इसीलिए महाराज इस प्रोजेक्ट को वांगरू को करने के लिए एक खत भेजते हैं। वांगरू भी सीनियर्स की सच्चाई जानता था, इसलिए वो इस काम को करने से मना कर देता है। ये बात सुनकर सीनियर्स उसके ऊपर भड़क जाता है और उसे धमका कर कहता है कि अगर वो उसके इस पब्लिक लैटरिन बनाने के काम को नहीं करता है तो वो उसे फांसी में लटका देगा। जो सुनने के बाद भी वांगरू तैयार नहीं होता। अब वो जब अपने घर लौट रहा था तभी एक भ्रष्टाचार इंजीनियर उसको मारने के लिए आता है, क्योंकि वांगरू के होनार काम की वजह से उसे और राज्य के सभी इंजीनियर और ठेकेदारों को कोई भी कॉन्ट्रैक्ट नहीं मिल रहा था। इसी बीच वो उसे धक्के मारकर एक कुएँ में गिरा देता है और वांगरू फिर से इक्कीसवें शताब्दी में कुछ टकलों के बीच में आ पहुँचता है। वहाँ पर वो सभी बूढ़े आदमी उसकी ट्रीटमेंट कर रहे थे क्योंकि वो बहुत घायल था। वो लोग उसे एक गर्म पानी के तालाब में लेकर जाते हैं और उससे कहते हैं कि गर्म पानी से घाव जल्दी भरते हैं। वो लोग उसे उसके मन और शरीर को रिलैक्स करने के लिए देसी दारू के दो पैक भी पिलाते हैं। वहीं पर ही हम नूडल्स को भी देखते हैं जो कि रोमन लैंग्वेज सीख रही थी। तभी उसके पास लंगड़ाते लंगड़ाते भांगरू आ पहुँचता है। नीचे गिरकर वो दर्द से कराह रहा था, इसलिए नूडल्स उसे एक कटोरे से तालाब का पानी पिलाती है।
उससे ठीक से खड़ा नहीं हुआ जा रहा था, इसीलिए वो गलती से नूडल्स को लेकर ही तालाब में गिर जाता है और नूडल्स को लेकर ही एंसेंट रोम में आ पहुंचता है। नूडल्स को वहां पर पहुंचकर अपने आंखों पर भरोसा नहीं हो रही थी। तभी उसे पता चलता है कि वांगरू को फांसी दिया जाने वाला था, क्योंकि वो सीनियर्स की बात मानकर लोगों के लिए पब्लिक लैटरिन नहीं बना रहा था। वो उसे समझाने की बहुत कोशिश करती है, लेकिन वांगरू तो अपने बात पर डटा हुआ था। यहाँ पर वांगरू फैसला करता है कि वो देश को छोड़कर भाग जाएगा, इसीलिए वो अपना बोरिया बिस्तरा लेकर वहाँ से निकल लेता है। रास्ते में उसे गर्म पानी के झरने को देखकर वही चपटी लोगों की ट्रीटमेंट के बारे में याद आता है। वो सोचता है कि वो इस तकनीक को महाराज को बताकर युद्ध में घायल हुए सेनाओं को ट्रीटमेंट कर सकता है, इसीलिए वो तुरंत मुंह उठाकर महाराज के पास आ पहुंचता है और महाराज से कहता है कि गर्म पानी से घाव जल्दी ठीक होता है और ये बात उसे एनियस ने बताया है। दरअसल वांगरू चाहता था कि महाराज राजगद्दी को सीनियस के जगह पर उसका छोटा भाई एनियस को दे, जो कि राजगद्दी का प्रबल हकदार था। खैर, महाराज उसकी बात मान लेते हैं और उसे गर्म पानी ट्रीटमेंट प्रोजेक्ट पर काम करने के लिए कहते हैं। दूसरी तरफ हम 21वीं शताब्दी में कुछ बुढ़ों को देखते हैं जो लोग जब पानी में कूदते हैं तब वो लोग भी बवंडर में फंसकर एंसेंट रोम में आ पहुंचते हैं। यहाँ पर एंसेंट रोम में उन्हें कैदी सोचकर एक गाड़ी में लाद कर लेकर जाया जा रहा था। इसी बीच उन्हें नूडल्स देख लेती है और उन्हें अपना रिश्तेदार कहकर बचा लेती है। आगे वो पांचों बुढ़े वांगरू और नूडल्स मिलकर उस गर्म पानी के झरने के पास बहुत सारे तंबू लगाते हैं और जंग में घायल हुए सिपाहियों को वहां पर लाकर उनकी ट्रीटमेंट किया जाने लगता है, जिससे कुछ ही दिनों में महाराज इस युद्ध को बड़ी ही आसानी से जीत जाते हैं। आगे एक दिन नूडल्स और वांगरू आपस में बात करते हैं और उन दोनों को ही एहसास होता है कि वो दोनों एक दूसरे को चाहने लगे हैं। तभी वो पांचों बुढ़े और नूडल्स भी धीरे धीरे गायब होने लगते हैं। वांगरू उससे कहता है कि वो दोनों आगे जरूर मिलेंगे, जिसके बाद नूडल्स और वो पांचों बुढ़े पूरी तरीके से गायब हो जाते हैं। आगे नूडल्स और वो पांचों बुढ़े फिर से 21वीं शताब्दी में आ पहुंचता है और वहीं दूसरी तरफ महाराज जंग को जीतने के बाद एनियस को अगला राजा बनाते हैं और वांगरू जो कि इस युद्ध को जीतने में उनकी काफी मदद की है उसे सेनापति बनाते हैं। दूसरी तरफ एक दिन नूडल्स जब रास्ते से होकर गुजर रही थी तभी वो वांगरू को देखती है जो कि अपने वादे को पूरा करने के लिए आया था। यहाँ पर वो दोनों एक दूसरे को देखकर नैन मटक्का करते हैं और दोस्तों इसी के साथ ही इस मूवी की कहानी समाप्त हो जाती है।